Half wave rectifier के लिए सबसे पहले हमें सर्किट बनाना होगा। सर्किट बनाने के लिए हम नीचे ट्रांसफार्मर की जो सेकेंडरी कॉइल है उसके एक टर्मिनल को कनेक्ट करते हैं डायोड के पॉजिटिव साइड से, ठीक है। ये डायोड का पॉजिटिव साइड हमने कनेक्ट कर दिया। अब हम लेंगे डायोड का नेगेटिव साइड, नेगेटिव साइड यानी एन साइड, उसको लेके हम एक रेसिस्टेंस से कनेक्ट कर देंगे। ये रेसिस्टेंस जो है ये हमारा लोड रेसिस्टेंस है, इसी रेजिस्टेंस के अक्रॉस हम आउटपुट को देखने वाले हैं। रेसिस्टेंस के दूसरे टर्मिनल को लेके हम अपनी सेकेंडरी के दूसरे ओपन टर्मिनल से कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अभी हमें देखना है कि आउटपुट जो हमें लेना है वो रेसिस्टेंस के अक्रॉस लेना है और इनपुट हमें यहाँ सेकेंडरी वोल्टेज से मिलेगा, ठीक है। तो अपने CRO के टर्मिनल्स को हम यहीं पे कनेक्ट करने वाले हैं। तो CRO की लीड हम लेते हैं, CRO की लीड को लेके उसके ग्राउंड पॉइंट को हम सेकेंडरी के एक पॉइंट से कनेक्ट कर देंगे जो कि रेसिस्टेंस के साथ कनेक्टेड है। चाहे आप रेसिस्टेंस पे लगा दें चाहे यहाँ लगा दें, दोनों एक ही तार से कनेक्टेड हैं तो फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कहाँ लगाते हैं वायर को। तो ग्राउंड को हमने यहाँ लगा दिया, पॉजिटिव वाले केबल को हम लगाएंगे रेसिस्टेंस के दूसरे एंड पे जो कि ओपन है। तो रेसिस्टेंस के दूसरे एंड पे लगाएंगे तो हमको आउटपुट वोल्टेज मिल जाएगा और सेकेंडरी पे लगा देंगे तो मिल जाएगा हमको इनपुट वोल्टेज, ठीक है। तो अब इसको ओपन कर लेते हैं, ऑन कर लेते हैं, सॉरी ऑन किया। अब मैं आपको पहले आउटपुट वोल्टेज दिखाऊंगा, Half Wave Rectifier का आउटपुट कैसा आता है आपको पता चल जाएगा। देखिए जैसे ही मैंने कनेक्ट किया रेजिस्टेंस पे, जैसा एक्सपेक्ट करते हैं हम लोग, आधी वेव में साइकिल आएगी, आधी में नहीं आएगी, ठीक है। तो एज एक्सपेक्टेड है आउटपुट। अब मैं इनपुट देखूंगा प्राइमरी सेकेंडरी पे लगा के, सॉरी, तो यहाँ पे आपको फुल वेव मिलेगी। इसी फुल वेव को जब आप आउटपुट पर देखेंगे तो ये आपको Half Wave मिलेगी। Half Wave नीचे की डायोड से रेक्टिफाई हो जाती है, ठीक है। कुछ इस तरह का रिस्पॉन्स हमें देखने को मिलता है यूजिंग Half Wave Rectifier. जैसा एक्सपेक्ट कर रहे थे एग्जैक्टली वैसा ही रिजल्ट हमें यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। चलिए अभी अगर हम चाहें तो filter circuit यूज़ करके इस रिपल इफेक्ट को कम कर सकते हैं। अब देखिए मैंने एक कैपेसिटर को पैरेलल में लगा दिया है रेसिस्टेंस के। अब अगर मैं कैपेसिटेंस की वैल्यू बढ़ाऊंगा तो रिपल इफेक्ट कम होता जाएगा, ये हम जानते हैं, ठीक है। तो अब पैरेलल में कैपेसिटर लगाने के बाद हम वोल्टेजेस मेज़र करेंगे, देखते हैं कैसा होता है। तो देखिए जब स्मॉल कैपेसिटर लगाया है तो रिपल इफेक्ट आपको देखने को मिल रहा है, उसकी वैल्यू थोड़ी सी घटी है लेकिन फिर भी रिपल इफेक्ट दिख रहा है। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं इस कैपेसिटर की वैल्यू को धीरे धीरे बढ़ाऊंगा। अब मैं जब कैपेसिटेंस की वैल्यू बढ़ाता हूँ तो आप देखोगे कि रिपल इफेक्ट कम होता है। डिस्कनेक्ट करते ही नॉर्मल वेव आने लगी। अब दूसरे कैपेसिटर के साथ, क्योंकि उसकी वैल्यू ज़्यादा है, कैपेसिटेंस की वैल्यू ज़्यादा है, टाइम कांस्टेंट की वैल्यू ज़्यादा हो रही है, इसीलिए रिपल इफेक्ट कम हो गया।
अभी और बड़े पे जाने पे रिपल इफेक्ट और कम हो गया। अभी मैक्सिमम जो ऑप्शन अवेलेबल है उस पर जाएंगे तो रिपल इफेक्ट और कम हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग filter circuit का यूज़ करते हैं, ठीक। अभी आप दोनों टाइप्स की चीज़ें देख पा रहे हैं, without filter and with filter भी, ठीक है। ये विदाउट और उससे पहले वाला था विद filter, ठीक है। तो इस तरह से हमारा rectifier circuit काम करता है, Half Wave Rectifier, ठीक है। इसके बाद हम लोग फुल वेव को भी देखेंगे, तो हाफ वेव में फ़िलहाल इतना ही। Full Wave Rectifier में हम लोग ब्रिज rectifier ना बना के हम दो डायोड वाला बनाएंगे, क्योंकि ब्रिज rectifier में सर्किट में बनाने के लिए कुछ होगा नहीं, सीधे सीधे तार कनेक्ट कर देने होंगे। तो अपनी सेकेंडरी के दोनों टर्मिनल्स को हम दो डायोड्स के पॉजिटिव्स में कनेक्ट कर दिया सीधे सीधे, जैसा कि सर्किट में होता है। और सेंटर टैप को हमने ले जाके रेसिस्टेंस के एक टर्मिनल से कनेक्ट कर दिया। रेसिस्टेंस का दूसरा टर्मिनल दोनों डायोड्स के नेगेटिव साइड में जाएगा। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं एक डबल कनेक्शन वाला वायर लूँगा, उसको ले जाके एक डायोड में लगाऊंगा। सॉरी, डबल कनेक्शन वाला मैं लेना भूल गया था इस साइड में, क्योंकि वहाँ पे मुझे आउटपुट लेने के लिए भी लगाना है डबल कनेक्शन, तो मैं उसको चेंज कर देता हूँ। अभी रेसिस्टेंस का दूसरा एंड मैंने लगा दिया डायोड के नेगेटिव में, दूसरा डबल कनेक्शन वाला वायर मैंने इसके अंदर इंसर्ट करके उसको मैंने लगा दिया दूसरे डायोड के डायोड के साथ। अब डायोड के दोनों नेगेटिव जाके रेसिस्टेंस के एक टर्मिनल पे जा रहे हैं, रेजिस्टेंस का दूसरा टर्मिनल सेंटर टैप पे जा रहा है और सेकेंडरी के दोनों एक्सट्रीम टर्मिनल्स जा रहे हैं डायोड्स के पॉजिटिव्स में, ठीक है। तो सर्किट हमारा पूरा हो गया। अभी आउटपुट हमको लेना है सिमिलरली एकदम रेसिस्टेंस के दोनों एंड टर्मिनल्स के साथ, और ले लेते हैं अपने प्रोब को, पॉजिटिव वाले को थोड़ा सा रेजिस्टेंस के साथ अटका के लगा दिया और दूसरे एंड पे हमने रेजिस्टेंस के लगा दिया अपने ग्राउंड प्रोब को, ठीक है। तो अभी जैसे ही हम ऑन करेंगे आपको Full Wave Rectifier का वेव फॉर्म देखने को मिलेगा। दोनों जो पॉजिटिव नेगेटिव साइकिल्स हैं वो दोनों पॉजिटिव में शिफ्ट हो जाती हैं, ठीक है, वो हमें देखने को मिलेगा यहाँ पे जैसे ही मैं इसको ऑन करूँगा। तो अब देखिए मैं इसको ऑन कर रहा हूँ, ऑन करते ही स्क्रीन पे Full Wave Rectifier का जैसा एक्सपेक्टेड है एग्जैक्टली वैसा ही आपको रिजल्ट देखने को मिल रहा है, ठीक है। अभी हम वही करेंगे जो हमने हाफ वेव वाले केस में किया था। हम लोग इसके रिपल इफेक्ट को दूर करने का ट्राई करेंगे, जो रिपल्स बन रही हैं, क्योंकि ये फुल डीसी नहीं है, डीसी तब तक नहीं कहलाएगी जब तक इसका जो एम्पलीट्यूड है वो इतना वेरिएशन में ना, जो वेरिएशन है उसको हम रिपल बोलते हैं, ठीक है। जैसे आप देख सकते हो कि मैंने कैपेसिटर जैसे इसको कनेक्ट किया वैसे ही कैपेसिटर मैंने एक पैरेलल में लगाया है रेजिस्टेंस के साथ, तो कैपेसिटर से आउटपुट लेते ही रिपल इफेक्ट कम हो गया। अब जैसे जैसे मैं कैपेसिटर की वैल्यू बढ़ाता जाऊंगा रिपल इफेक्ट कम होता जाएगा, क्योंकि कैपेसिटर को चार्जिंग और डिस्चार्जिंग में टाइम लगता है, इसीलिए जैसे जैसे कैपेसिटर की वैल्यू बढ़ेगी टाइम कांस्टेंट की वैल्यू बढ़ती जाएगी और सबसे बड़े कैपेसिटर के लिए आप देखोगे कि लगभग लगभग डीसी आउटपुट हमको मिल गया है, ठीक है। इसका अगला स्टेज होता है कि एक वोल्टेज रेगुलेटर लगाना, उसके बाद हम इसको एक स्टेबलाइज्ड डीसी पावर सप्लाई की तरह यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लोग चाहें तो वोल्टेजेस की वैल्यू यहाँ से डिवीज़न्स और जो डिवीज़न आपको स्क्रीन पे देखने को मिल रहे हैं उनको आपस में सेट करके आप इसकी वैल्यू भी निकाल सकते हैं, कितना रिपल फैक्टर है, कितना एम्पलीट्यूड है, सब कुछ निकाल सकते हैं, एवरेज वैल्यू वगैरह सब, ठीक है। वो आपको करना भी है लैब में, मैं बताऊंगा कैसे करना है, वो इसमें बताने से आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो कि रिपल का जो इफ़ेक्ट है वो एकदम साफ़ है, इसमें कैपेसिटर को लगाते ही थोड़ा सा कम हो जाता है, ठीक है। तो बेसिकली यही हमको इसमें देखना है, ठीक है। अगर आप चाहें तो इनपुट भी देख सकते हैं, इनपुट वेव कैसी है। सेंटर टैप पे हमने लगाया और सेंटर टैप के रेस्पेक्ट में आप कोई सा भी टर्मिनल देख सकते हैं, चाहे राइट वाला चाहे लेफ्ट वाला, दोनों पे आपको एक जैसा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इनपुट वेव भी आप यहाँ से देख सकते हैं। जैसे एक्सपेक्टेड होते हैं हाफ वेव और Full Wave Rectifier के रिजल्ट एग्जैक्टली वैसे हमें मिल रहे हैं, ठीक। एंड आउटपुट वोल्टेज हमारा सही आ रहा है। अब इसको हम बंद करेंगे तो सबसे पहले इसको बंद करना है, उसके बाद इसकी इंटेंसिटी को लोअर कर देना है एकदम। यहाँ पे इंटेंसिटी का बटन रहता है, इसको यूज़ करते हुए इंटेंसिटी को हमेशा आपको लोएस्ट रखना है, जिससे स्क्रीन जल्दी से डैमेज ना हो, ठीक है, हीटअप भी नहीं होती है। फिर इसको ऑफ़ किया, अपना टर्मिनल निकाल।